तो हलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आई होप सभी अच्छे होंगे तो दोस्तों आज हम इस यूडियो के अंदर बात करने वाले हैं इन्पीडेंस एटोम के बारे में तो बेसेगली आप सभी को पता होगा दोस्तों जो अधिकतर मार्केंट के अंदर स्पीकर आते हैं चायो फोर होंका बनाती है डायड स्पीकर या फिर उक बलाती है आज हम बात करने वाले येतहों वाले स्पीकर के बारे में इसमें क्या दोस्तों एर्टोम कर एकch spikot होता है तो आज में आपको इस वीडियो के इंदर क्या है 4 शौर का Gi Brar ging Sonia Venoses बाताओंगा Гरी इस वीडियो के इसी वीडियो मिलते रहें तो चले वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों तो दोस्तों हम आज चार स्पीकर को मिला करके एटों बनाने वाले हैं तो यह चीज़ हम क्यों करने वाले हैं दोस्तों क्योंकि क्योंकि हमारे मेरे पास है एक amplifier जिसकी आप email देख सकते हो यहां पे इस amplifier के बारे बात करें तो इस amplifier पे 2 ohm पे यह देती है 1000 watt इसके अंदर आपको 4 ohm and 8 ohm का लोड नहीं दिया गया है पर हम अंदाजे से आप मान सकते हो क्योंकि 2 ohm पे 1000 watt देती है तो 4 ohm पे एप्रोस मिली 700-800 और 8 ohm पे इसका आप वोटेज मान सकते हो पर चैनल का 400-500 watt इसका आप वोटेज मान सकते हो तो मेरे पास क्या है दोस्तों चार चार स्पीकर रहा है 400 वाट इस amplifier में अगर बिना 8 ohm बनाए चलाता हूं तो उनका वोटेज होता है 2 ohm पे 2 ohm पे होता है 400 वाट और यह amplifier 2 ohm पे देता है आपको 1000 वाट तो यह क्या ज्यादा वाटेज को जाएगा इसके लिए हम क्या करते है यह प्लिफार दे रहा है आपको अटोंबे 400 से 500 वाट तो हमें क्या करना है इन चारों speaker के combination हमें ऐसा करना है ताकि इन चारों speaker का यह टोंब पे आउटपूट हो जाए 400 वाट यह लिए 400 वाट तो दे रहा है तो इन चारों speaker का हमें क्या मिले impedance atom मिले तो यह कैसे है इसको जानने से पहले आप सभी को यह पता होना चीए कि कैसे किया जाता है और दोनों के connection करने नेकर यह रहा है और बढ़ता है या गड़ता है अगर आप यह छीजा करना है यह जो है चार्ग speaker पाहले हमें लेने हैं दो speaker लेते हैं दोस्तों तो दोनों speaker है हमारे पास 8 ohm करते हैं तो इन का ohm गटेगा और दोनों का 8 ohm है येट theal connection करते हैं तो प्रों हो फॉर akan हो जाएगा हम दोस्तों 8 ohm का एक speaker है और इसके अंदर क्या करते हैं के से इसके अंदर काननेक्शन करते हैं वह साथ थितर से अग्णा और स्पिकर हैं उचे वी काव ऑंधा वह और स्टो करनेक्शन करते हैं और अब की मिल जाएगा और सो लगा और ऑл दोनोience the लिगला यह हो गया सिरीज करने के बाद अब क्या करते हैं दोस्तों यह 16 ऑम के हम क्या करते है प्ल ररह liberty ुम धरिचेशन करने US को 16 ऑनों 11 उनको खैसoured चलाउस गरता है तो 15 बना i7 तो मिस तरह से कबना कर्वार करते हैं तो वो स्पीकर का बन गया 8 ohm पे हो गया 400 वाट स्पीकर का लोड और एंप्लिफायर भी आप एट ओम पे 400 से 500 वाट का लोड मान सकते हो पर चेनल पर तो दोस्तों आप इस तरह से ओम्स को बढ़ा सकते हो गटा सकते हो पेराल कनेक्शन करके एंड सीरीज कनेक्शन करके तो हम बात करते हैं बागे वीडियो के अंदर तो आप वीडियो को करते हैं प्रेंटिकली आप सभी के सामने तो चलिए दोस्तों दोस्तों हमारे पास यह चारी स्पीकर है दो बोक्स के अब सामने हमने क्या है कि 16 बना लिया दोनों का 16 बना आप पीची क्या करते हैं जिसे प्लस से प्लस और मैंस से माइनस तो हम कर लिए प्रलक्नेक्षन तो हो गया एक कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब तो आई होब दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो देखने के लिए आपसे पिका धन्यवाद